है लो डियर स्टूरंट्स वैलकम टू यॉ अल इन पवनवाग अकेडमी देखिए अगेन आज हम जो कलके लेक्चर में हमने जो पार्ट को छोड़ा था अब उसी के साथ आज स्टार्ट करते हैं देखिए हमने कलके लेक्चर में क्या देखा था बायो मॉलेक्यूल्स के साथ हमने स्टार्ट किया था बायो मॉलेक्यूल्स को हमने क्या करके बोला था बायो मॉलेक्यूल्स कुछ ऐसे मॉलेक्यूल्स जो सेल के स्ट्रक्चर और फंक्शन को कम्पलीट करते हैं या फिर जो सेल है उसके अंदर जो भी फंक्शन चलते हैं उस उसमें से कल हमने complete किया है carbohydrate और उसमें हमने carbohydrate में भी हमने क्या किया था हमने start किया था homo polysaccharides को अब उसमें से कुछ examples हमारे बाकी थे जो कि अब हम आज के lecture में complete करेंगे देखिए हमने कल के lecture में देखा था homo polysaccharides में हमने देखा था starch में हमने क्या देखा था कि दो structure होते हैं उसके amylos और amylopectin तो वैसे ही अब हम आज देखेंगे again starch को ही complete करेंगे देखिए अब यह starch जो है वो कैसा होता है stored form of sugar है क्या है वो stored form of sugar अब देखिए अगर यह stored form of sugar है तो यह किस में stored form होगा है तो यह शुगर ही बट वो कैसा है stored form of sugar है जो कि हमें कहां पे मिलने वाला है plants में जादा करके यह stored होता है और plants में भी आपको यह कहां पे stored मिलेगा यह stored मिलेगा आपको plants के roots में, seeds में या फिर different parts of plants roots का example तो आप सबको पता होगा potatoes, potatoes क्या है? starch उसके अंदर stored होता है अब देखिए यह जो starch है यह अगर हम बोलेंगे stored form of food है बट वो stored कब होता है? कौन से point पे यह stored होता है? अब देखिए starch आपको पता है यह किस से बना है? अमाईलोज और अमाईलोपेक्टेन से बना है हमने कल के lecture में ही देखा कि यह बना है अमाईलोज और अमाईलोज और अमाईलोपेक्टेन जो है देखिए अमाईलोज है देखिए अमाईलोज किस से बना है? ग्लुकोस से बना है सारे ग्लुकोस के मोनोमर्स है जिन से क्या ब बना है और amylopectin जो है वो भी अगें किससे बना है glucose के monomers से ही बना है मतलब जो starch है वो किससे बना है starch भी again किससे अगर वो amylos और amylopectin से बना है और amylos और amylopectin glucose से बना है इसका ही मतलब क्या हो गया है यहाँ पे starch भी किससे formation होता है starch का भी glucose से ही होता है बेट जब यह glucose excess amount में हो जाता है तब क्या होता है कि इस glucose को क्या किया जाता है? Store किया जाता है किसमे? Plants में जब glucose excess amount में plants में होता है तब इसे stored किया जाता है in the form of starch ओके आगे यह बात आप लोगों को समझ में इसलिए starch जो है वो stored form of glucose है plants के अंदर अब देखिए यहाँ पे second है cellulose देखिए हमने starch का structure तो देख लिया starch किस से बनता है? amylose और amylopectin से बनता है इसलिए अब हम starch के structure के बारे में बात नहीं करेंगे हम directly start करते हैं cellulose को देखिए पहले हमने starch देखा था अब दूसरा क्या देखना है homo polysaccharide में starch के बाद देखते हैं cellulose अब देखिए cellulose क्या है? again cellulose भी आपको अच्छे तरह से पता होगा जैसे starch प्लांट में पाया जाता है वैसे cellulose भी क्या है? plant material ही है वो कैसा है? again यह क्या है? most abundant amount of organic compound in the nature हमारे mother earth पे सबसे ज़्यादा amount में पाया जाने वाला organic compound है cellulose और वो भी आपको कहां पे मिलेगा? ज़्यादा तर plants में मिलेगा and this mother earth is most abundantly populated with the plants only इस वज़े से यहां पे क्या है? कि जो भी cellulose है वो present कहां पे होते है? plants में है और वो क्या है? organic compounds है क्योंकि हमने बोला है biomolecules है तो वो organic compounds ही है जिनके अंदर क्या है? carbon compounds है अब देखिए again अगर हमने बोला कि यह plants में पाये जाते है तो specifically plants में कहां पाये जाते है? plant की cell wall है वो बना करती है वो बनाई जाती है cellulose से plant की cell wall बनती है cellulose से अब देखिए but क्या आपने कभी ऐसे देखा है कि humans या man जो है वो directly plants को खाया करते है नहीं क्योंकि humans के पास या man के पास इतनी ability नहीं है कि वो cellulose को digest कर पाए अब वो digest क्यों नहीं कर पाते? क्योंकि humans के पास ऐसी कोई enzyme या कोई bacteria उनके digestive system में नहीं है जो कि cellulose को digest कर पाए but अगर इसी के साथ अगर हम बात करेंगे जो भी cattle है जो भी cattle है उनके पास ये ability है कि वो cellulose को digest कर पाए इसलिए क्या होता है कि वो क्या खाते है? they are eating the plant material and if they are eating the plant material plant material किससे बना है? plant material है वो उसकी cell wall बनी है cellulose से मतलब उन animals के पास, कुछ cattle के पास वो चीज़ है कि वो digest कर पाते है cellulose को but man cellulose को digest नहीं कर पाएगा क्योंकि उसके पास वो digestion के enzymes ही नहीं है वो digestion के लिए वो bacteria ही उसके digestive system में मौझूद नहीं है ठीक है? अब देखिए इस cellulose का जो structure है वो actual में कैसा है? वो क्या है? cellulose कैसा है? linear structure है linear है बट वो कैसा है? polymer है अब linear means straight तो है बट polymer means क्या है? बहुत सारे glucose units से ये bind है देखिए मतलब अगर ये है glucose, दूसरा glucose, तीसरा glucose ये सारे monomer जो है ये क्या है? यहाँ पे इसे join है और जितने सारे glucose के polymers, मतलब जितने सारे glucose join होने वाले हैं यहाँ पे और दो से जादा अगर glucose join होगे तो उसे हम polymer बोला करेंगे बट और एक specificity इसमें है क्या है specific चीज इसके अंदर? कि जब भी ये join होता है तो ये कैसे join होता है? बीता 1,4 glycosidic bond से हमने कल के lecture में क्या देखा था? देखिए हमने देखा था कि यहाँ पे जो binding हुई थी वो किस से हुई थी? अलफा 1,4 glycosidic linkage से हुई थी कैसे हुई थी? अलफा 1,4 से हुई थी बट यहाँ पे अब आज cellulose के अंदर binding हमें देखनी है बीता 1,4 glycosidic bond देखिए ये linkage कैसी होती है? देखिए यहाँ पे अगर देखा जाए तो हमने कल के lecture में directly क्या देखा था? हमने देखा था अलफा 1,4 glycosidic linkage या फिर हम इसे linkage भी बोल सकते है या फिर bond भी बोल सकते है अब देखिए यहाँ पे अब हम इससे draw करते हैं अब अगेन क्या है? cellulose भी क्या है? अगेन glucose के ही polymer है हमने क्या देखा यहाँ पे? हमने यहाँ पे देखा कि अगेन linear polymer of glucose glucose C ही बने है अब यह क्योंकि हम यह किसके अंडर पढ़ रहे है? homo polysaccharide के अंडर मतलब एक ही चीज से वो क्या है? बने हुए है इसलिए homo polysaccharide के अंदर starch भी आएगा, cellulose भी आएगा अब देखिए इसके structure को देखते हैं इसके अंदर कितने carbon atoms है? glucose के अंदर? 6 है अब हमें बस देखना है यह cyclical इसके arrangement है और वो cyclical arrangement में भी हमें क्या देखना है? glycosidic bond को या linkage को form करता है अब देखिए यहाँ पे हम start करेंगे H यहाँ पे again OH Wait a minute देखिए यहाँ पे हाँ, ओके यहाँ पे देखिए हमने कैसे start किया था? यहाँ पे H था और यहाँ पे OH था तो यहाँ पे वैसे joining हमने दिखाई है बट यहाँ पे अब हमें क्या दिखाना है? alpha 14 linkage के बजाए हमें दिखाना है beta 14 linkage यह हमने किसमें दिखाया था? यह हमने दिखाया था amylos में किसमें दिखाया था हमने यह? amylos में बट अब यहाँ पे हमें दिखाना है beta 14 linkage अब वो linkage कैसा होगा? वो हम देखते हैं देखिए अब यहाँ पे oh, h, oh, h, h और यहाँ पे हमें दिखाना ही नहीं है कुछ क्योंकि यहाँ पे सीधा यह जाएगा अब देखिए यहाँ पे same ऐसा ही structure जाएगा यह देखिए कर दो और अगेन यहाँ पे भी वैसे ही आएगा अब देखिए यहाँ पे हमें अगर लिंकेज देखना है तो यहाँ पे वापस हम देखेंगे 1,2,3,4,5 और 6 कितने कारबन एटम से अगेन 6 और फिर से यहाँ पे भी देखेंगे 1,2,3,4,5 और 6 अब यहाँ पे हमने क्या देखा है बीटा वन फोर लिंकेज हमने क्या देखा है बीटा वन फोर लिंकेज अब इस लिंकेज में क्या है बीटा यह जो लिंकेज है डाइगूलली आपको दिखेगी इसलिए यहाँ पे क्या है देखिए दोनो कार्वन आटम कौन सा है एक पहले वाले पॉलिमर पहले वाला जो यह सब क्या है ग्लुकोज है यह भी ग्लुकोज है यह भी ग्लुकोज है और यह भी ग्लुकोज है यह भी ग्लुकोज है इन सब ग्लुकोज के बीच में यह सारा क्या है polymer है glucose के अब इन glucose को क्या करना है जॉइन करना है तो इसके लिए यहाँ पे क्या होने वाला है beta 1,4 linkage या फिर beta 1,4 glycosidic linkage का bond होने वाला है यहाँ पे तो अगर यह diagonally है तो हम इसे क्या कहेंगे beta कहेंगे बाकी जो linkage है या फिर carbon number 1 of first glucose and carbon number 4 of upcoming glucose इन दोनों के बीच में आपको क्या दिखेगा एक bond formation होते हुए दिखेगा इसलिए हम इसे क्या बोलते है beta 1,4 linkage आगई यह बात आप लोगों को समझ में alpha 1,4 कैसा है यह straight जाएगा alpha 1,4 और beta 1,4 कैसा जाएगा diagonally वहाँ पे क्या होगा bonding होने वाला है between first glucose molecule and second glucose molecule आगई आपको यह बात समझ में दोनों में फरक है alpha 1,4 glycosidic linkage में और beta 1,4 glycosidic linkage में अब यह आपने किसमें देखा यह जो structure था यह structure किसका था यह था cellulose का structure हम इसे लिखते हैं यह कौन सा structure है cellulose ओके देखिए cellulose भी हमने जो देखा plants में था stars भी हमने देखा plants में था अब next बात करेंगे हम kaitin की जिसे kaitin भी कहा जाता है यह chitin भी कहा जाता है अब देखिए यह जो kaitin यह chitin है यह actual present कहां पे है अब यह भी किस से बना है यह भी कैसा है homo polysaccharide ही है अब यह homo polysaccharide अगें किस से बना है glucose की molecule से ही बना हुआ है अब देखिए यहां पे यह कैसा structure होता है यह structure होता है large और इसमें आपको क्या दिखेगा यह large structure है और उसी के साथ यह भी क्या है polysaccharide से बना हुआ है और specially किससे बना है, homo polysaccharide से ये बना हुआ है अब देखिए यहाँ पे, जैसे कि मैंने आपको अब भी कहा कि यह किससे बना है, chains of modified glucose अब हमको यहाँ पे देखना है, twist यहाँ पे आता है क्या twist है, यह किससे बना है, chains of modified glucose कहा है यहाँ पे अब हम लोगोंने, हमने बस glucose में कहा है हमने starch पड़ा, हमने cellulose पड़ा, इन दोनों में हमने क्या किया बस glucose का molecule जो था, उसको join किया है और join करने में हमने बस difference देखा है एक में, starch में हमने देखा, वो कैसे join हुआ, alpha 14 linkage से और इसमें हमने क्या देखा, cellulose में, beta 14 glycosidic linkage से joining हुआ है बट यहाँ पे, अब जो glucose है, उसी में modifications आ रहे है इसलिए उसे कहा गया है, modified glucose अब देखते हैं, उस glucose के molecule में modifications कहाँ पे हुए है देखिए यहाँ पे, अब यहाँ पे क्या हो रहा है, modifications में जहाँ पे N-acetyl glucosamine units है क्या है, N-acetyl glucosamine units linked through beta 14 glycosidic linkage यहाँ पे जो N-acetyl glucosamine units है, वो linked है beta 14 glycosidic linkage से या glycosidic bond से अब देखिए, इसे हम जब structure में देखते हैं तो वापस एक बार आते हैं इसकी तरफ अब again देखते हैं कि देखिए, actual यह kitein है या chitin है जिसे कुछ लोग kitein बोलते हैं, कुछ लोग chitin बोलते हैं तो यह वाला जो material है, again यह present किस में है हमने cellulose देखा और stars देखा, दोनों भी materials कहां पे present थे हमने देखा कि यह दोनों भी plants में present थे carbohydrates, अब यह भी carbohydrates है, kitein अब वो कहां पे present है, वो present होते है in the cuticle of insects, insects जो है, उनका cuticle, मतलब उनकी जो external skin होती है, जैसे कि आपने देखा है कि जो cockroaches होते हैं, या बाकी के insects होते हैं, उनकी जो skin है, वो बनी हुई रहती है, kitein से, इस type के carbohydrates से, जो punk आपने देखे होंगे, wings देखे हैं, किसके cockroaches के, वो तो आप सब लोगों ने देखे ही होंगे, वो कौन से material से बने है, वो है carbider से बने हुए, और वो भी किससे chitin से, homo polysaccharide है chitin, जो की glucose के group से बना है, बट वो भी कैसे, modified glucose से बना है, इसलिए देखिए, यहाँ पे, आपको starch में, cellulose में, और chitin में, आपको फरक नजर आने वाला है, अब यहाँ पे देखिए, यह आपको मिलेगा, insects के cuticle में भी, और जो crustaceans होते हैं, मतलब crabes हैं, उनमें आपको crabe जो है, उसके exoskeleton में भी क्या पाया जाएगा, chitin पाया जाएगा, उसका जो exoskeleton है, उसकी जो upper body है, upper skin है, वो भी किस से बनी हुई है, वो भी बनी हुई है, chitin से ही, अब देखिए, again, हमने क्या देखा था, कि कुछ ऐसे चीज़ी थे, कि जो non-degradable थे, बट यहाँ पे, जो chitin होता है, वो कैसा होता है, bio-degradable है, इसका degradation होता है, इसलिए इसे कहां पे यूज किया जाता है, surgical threads में इसे यूज किया जाता है, surgical threads जो है, आपने देखे होंगे, surgical threads है, वो किस से बने हुए है, वो बने हुए होते हैं, chitinous material से, और उसके वज़े से क्या होता है, they will degrade, biologically only, इसलिए उनको इसके लिए यूज किया जाता है, अब देखिए, यहाँ पे, आपको क्या दिखेगा, hydroxyl group जो है, OH group, glucose molecule में, normally जहाँ पे होता है, उस जगा पे अब क्या हुआ है, amyl group का addition हुआ है, मतलब ही कौन सा है, acetyl glucose amyl group का addition हुआ है, इसलिए इसे कहां गया है, modified glucose, अब देखते हैं, कैसा है यह modified glucose, अब देखिए, यह वाला जो है, यह वाला क्या है, glucose है, बट यह glucose कैसा है, यह है modified glucose, कैसा glucose है अब यह, modified glucose है, अब इसे modified क्यों कहां गया है, normally अगर हम देखते, तो यहाँ पे कौन सा group होता, देखिए, अगर हम यहाँ पे इसे लिखते हैं, normally अगर हम यहाँ पे इसे लेते, कि यह glucose है, और अगर हम इसे glucose करके लेते, तो यहाँ पे क्या होता, देखिए, यह वाला अब glucose है, यह वाला glucose कैसा है, normal है, और यह वाला कैसा है, modified है, modified में बस changes आपको कहां पे दिखने वाले है, modified में यहाँ पे, modified में यहाँ पे, क्या add हुआ है, यहाँ पे addition हुआ है, N-acetyl-glucosamine unit का, क्या addition हुआ है, यहाँ पे, N-acetyl-glucosamine unit का, आ रहे हैं यह बात आप लोगों को समझ भें, यहाँ पे किसका addition होगा, N-acetyl-glucosamine unit का यहाँ पे addition होगा, किसकी जगा पे, OH की जगा पे, इसलिए इसे हम क्या बोलेंगे, Modified glucose बोलेंगे, और उस वज़े से कौन सा structure बनने वाला है, Chitania structure बनने वाला है, जो कि पाया जाता है, Insects के, Exoskeleton में, और, किसमें पाया जाता है, Crabs जो होते हैं, या फिर, जो Crustaceans होते हैं, उनके Exoskeleton में, अब देखिए, इसे हम अगेन लिखते हैं, एक बार, अगेन यहाँ पे कौन सा group join है, NH, CO, CH3, पैसी ही बात यहाँ पे भी होने वाली है, यहाँ पे भी अगेन क्या हो जाएगा, NH, CO, CH3, H, OH, अगेन H, CH2, OH, H, अगेन यहाँ पे H, देखिए, अब यहाँ पे हमें सब जगा के पे क्या दिख रहा है, Modified Glucose हमें यहाँ पे दिखेंगे, और यह वाले जो Modified Glucose है, यह एक दूसरे को join है, और इसलिए यह form करते है, Catenious Structure, अब बट इसमें और एक बात हमें देखनी है, कि इसमें जो bonding है, वो कैसी है, बीटा वन फोर लिंकेज है, इनके बीच में कैसा लिंकेज है, बीटा वन फोर हम डिरेकली लिखते हैं, यहाँ पे बीटा वन फोर ग्लाइकोसिडिक लिंकेज, आ गई आपको यह बात समझ में, अब देखिए यहाँ पे अगेन, वही करना है फिल से, 1, 2, 3, 4, 5, 6, कितने हो गए यह, यह पूरे कितने है, 6, और वैसे ही यहाँ पे भी, 1, 2, 3, 4, 5, 6, अब यह कितने हो गए, 1 और 4, इन दोनों के बीच में क्या हो रहा है, formation हो रहा है, bond का, और वो bond काँसा है, glycosidic linkage का bond है, और यह diagonally जा रहा है, इसलिए हमने इसे क्या कहा है, बीटा, इसलिए बीटा, 1, 4, glycosidic linkage का formation हुआ है, ओके, देखिए यहाँ पे, हमने इस glucose का जो structure है, उसे पहले ही lecture में देखा था कि linear form में कैसा होता है और cyclical form में कैसा होता है glucose कैसा बना हुआ है glucose बना हुआ है 6 carbon atom से और वो 6 carbon atom यहाँ पे हमने गीने है 1, 2, 3, 4, 5, or 6 और इस तरह से यहाँ पे 1 पहला जो ग्लुकोज है modified glucose का 1st modified glucose का 1st carbon atom bind करता है 2nd modified glucose के 4th number के carbon atom को इस तरह से क्या होता है इस modified glucose की polymer form होती है और उसके help से kaitanus structure का formation होता है अब देखिए last में आता है glycogen हमने क्या क्या देखा हमने stars देखा हमने cellulose देखा उसके बाद हमने kaitin या chitin देखा अब हम next fourth वाला देखेंगे glycogen अब यह glycogen क्या है again यह क्या है it is synthesized and stored in the skeletal muscles देखिए दोनों का यह synthesized भी होता है और store भी होता है किसके अंदर skeletal muscles के अंदर और skeletal muscles के साथ-साथ यह कहां पे होता है लीवर में भी होता है अब लीवर में यह कब store होगा जब भी लीवर में यह tub stored होगा जब excess amount of glucose हम लेंगे जब भी कोई animals या हम खुद excess amount of glucose अगर हमारे बाड़ी में लेंगे तो उस वक्त क्या होता है उस excess amount of glucose को convert किया जाता है glycogen में और फिर उसे store किया जाता है लीवर में ताकि जब भी वो require हो जब भी हमें वो चाहिए तब हम उसे use कर सकते हैं फॉर एक्जाम्पल देखिए अगर हम क्या है under starvation है हमें अभी बहुत भूग लगी है बट अभी हमें कुछ मिल नहीं रहा है या फिर हमारा fast है उपवास है हमारा हमने खाया नहीं है कुछ उस वक्त क्या होता है कि ये वाला जो glycogen है ये glycogen क्या होता है बाद में ये निकल के आता है लीवर से इस तरह से जैसे glucose के form को convert किया गया था glycogen में और फिर उस स्टोर किया गया था वैसे ही उस glycogen को फिर से निकाल के glucose में convert करके फिर से use किया जा सकता है इसलिए glycogen कैसा है stored in the skeletal muscles या फिर लीवर के अंदर अब देखिए actual ये जो glycogen है ये बना कैसे है ये बना किस चीज से है तो ये किस से बना है ये बना है large branched polysaccharide से किस से बना है ये बना है polysaccharide से बना हुआ है अब देखिए again इसे हमने क्या कहा ये है energy reservoir क्यों कहा हमने glycogen को energy reservoir क्योंकि हमने अब भी देखा कि जब हम excess glucose लेते हैं हम excess खाना खाते हैं मतलब हमने क्या किया glucose प्रोड्यूस किया है excess या फिर body के अंदर लिया है excess glucose का बाद में किस में convert हो जाता है वो convert हो जाता है glycogen में wait excess glucose किस में जाएगा एक्सिस ग्लुकोज जाएगा ग्लाइकोजन में और अगेन उसे कनवर्ट किया जाएगा ग्लुकोज में वेन रिक्वाइर्ड और ये क्या है वेन एक्सिस देखिए जब एक्सिस ग्लुकोज होगा तो उसे कनवर्ट किया जाएगा ग्लाइकोजन में और जब वो रिक्वाइर्ड है तो उसे अगेन कनवर्ट किया जाएगा ग्लुकोज में इस तरह से इसे हम कहते है एनरजी रिजरवाइर जब भी हमें लगेगा ये स्टोर्ड एनरजी को हम यूज कर सकते हैं अब देखिए नेक्स्ट क्या है ग्लुकोज जो है ग्लुकोज के कैसे बनता है ग्लुकोज के बहुत सारे यू emba वह लिंग्ट है एक दुसरे को वह भी कैसे है do उसके बाद देखिए जैसे हम यहाँ पे निकालते हैं 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 और 10 देखिए अब यहाँ पे approximately after each 10 units of chain of chain glucose units branched off with alpha-16 glycosidic linkage अब यहाँ पे again क्या हो जाएंगे फिर से 10 units हो जाएंगे फिर यहाँ पे किसी दूसरे के साथ वापस join हो जाएंगे देखिए ऐसा वाला structure हमने कल देखा था किस में देखा था हमने हमने यह structure देखा था amylopectin में देखिए यहाँ पे amylopectane में देखा था हमने यह structure ओके देखिए यहाँ पे हमने क्या देखा था कि जैसे ही यहाँ पे जैसे हम यहाँ पे दो glucose के units देख रहे हैं वैसे यहाँ पे जब 10 हो जाएंगे मतलब 10 का एक branch हो जाएगा linear branch हो जाएगा 10 units का फिर उसके बाद वो directly एक नया branch नीचे या फिर उपर वो तयार करेगा और फिर वो क्या करेगा नीचे alpha 1,6 glycosidic linkage या फिर bond का formation करेगा इस तरह से क्या हो जाएगा यह एक branched carbohydrates यह बन जाएगा इस तरह से क्या होने वाला है इसका formation होने वाला है बट यहाँ पे देखिए जो glycogen है glycogen में आपको दो चीज़े देखने को मिलेंगी दो तरह के आपको glycosidic bonds देखने को मिलेंगे एक मिलेगा alpha-14 linkage मिलेगा alpha-14 glycosidic linkage मिलेगा और दूसरा alpha-16 glycosidic linkage भी आपको मिलेगा इसलिए इसे याद रखिए कि यह कब मिलने वाला है कब होगा यह alpha-16 glycosidic linkage का formation एक branch का formation जब यहाँ पे 10 units of glucose का binding हो जाएगा यह इसके bonds form हो जाएगे और उसके बाद यहाँ पे क्या होने वाला है एक नई branch का formation होगा और नई branch के formation के बाद again वो branch 10 units form करेगी फिर से नीचे again दूसरा branch form होगा फिर से वो 10 units form करेगी फिर से दूसरा branch ऐसे branching इसका चलता रहेगा इस तरह से formation होने वाला है glycogen का और अगर इसका branching होता रहेगा यह branching होने के बाद इसका क्या होने वाला है यह reserve करके रखा जाएगा इसलिए इसे energy reservoir बोलेंगे और जब भी इसकी जरूरत होगी जब भी under starvation होगा जब यह required होगा तो क्या होगा यहां से breakdown होगा इसका यहां से breakdown होगा और यह जो glucose molecules जितने जितने एक एक करके directly अगर देखेंगे हम तो देखिए यहां पे देखिए यहां पे यहां से एक cut दिया एक glucose cut होगया यहां से एक cut दिया ऐसे एक एक करके glucose की जो chain है वो तूटती जाएगी और ये glucose molecules को use किया जाएगा for the purpose of energy. इस तरह से आपने ये क्या देखा? glycogen का structure देखा, अब यहाँ पे आज के lecture में हमने क्या क्या देखा है? हमने आज देखा कि starch क्या होता है, उसका structure कैसा होता है, उसके बाद हमने देखा cellulose, cellulose का structure, उसके बाद हमने देखा glycogen और kaitin. इन चारों को हमने देखा है, चारों भी क्या थे? homo polysaccharide थे, बस हमने यहाँ पे जो kaitin था, chitin था, chitin में हमने क्या देखा था? कि यहाँ पे modified glucose का क्या होने वाला है? बाइंडिंग होने वाला है और modified के साथ, इसमें हमने दो चीज़े रेकी, glucose भी modified था और उसके साथ ही इसके अंदर beta 1,4 glycosidic linkage का formation होने वाला था, बाकी जादातर हमने alpha 1,4 linkage ही देखे है, got it? तो अब हम यहाँ पे रुपते हैं, next lecture में हम lipids के साथ आएंगे, okay? तो तब तक के लिए आप अपना खयाल रखिए, have a nice day, bye!